हमास को बर्वाइब इसराइल को जीतना होगा गाजा युद को तीन महीने से ज्यादा का वक्त हो चुका है 23,000 से ज्यादा फिलिस्तीनी इसराइल हमास के युद में मारे जा चुके हैं उत्तरी गाजा, दक्षनी गाजा, मध्ध गाजा और गाजा शहर में हमास के लड़ाके पूरा जोड लगा रहे हैं कि किसी तरह से इसराइली सेना को जमीनी युद्ध में हरा थी लेकिन हाई टेक और घातक हतियारों से लेस इसराइली सेना बेरहन हमले कर रही हालात ये हो गए हैं कि हमास के टॉप कमांडर से लेकर आईडियेफ से मूर्चा लेने वाले हमास लड़ाके बहुत बड़ी तादात में मारे गए हैं हम आपको आगे बताएंगे कि कैसे अमेरिका भी अब गाजा में मारे जा रहे फिलिस्तिनियों की मौत पर आँखे मूंद रहा है और क्यों और कैसे हमास के टॉप कमांडर अचानक बड़ी संख्या में मारे जाने लगें 8000 मार डाले 37000 मारेंगे मिडल इस मीडिया में इस वक्त गाजा युद्ध पर दो तरह के दावे चल रहे हैं मिडल इस मीडिया में ये खबर तेजी से उड़ रही है कि मिडल इस और पश्री मेशे में मौजूद कई मुस्लिम मुलकों ने अंदरी अंदर हमास को खातक धोखा दिया है जिसके वज़ा से हमास अब गाजा में बुरी तरह से हारने लगा है हमास चीप इसमाईल हानिया और टॉप कमांडर याहिया सिन्वार को भी अंदाजा नहीं था कि तुर्की जैसे मुस्लिम मुलक हमास से गद्दारी करेगा हमास को ये भी अंदाजा नहीं था कि मुस्लिम मुलक कतर इस्राइल की इशारे पर हमास को सरिंडर करने के लिए मजबूर करने लगेगा हमास को मुस्लिम मुलकों ने दिया धोखा हमास के कमांडर अबू बैदा का दावा है कि कतर ने एक समझोता हमास के सामने रखा था जिसमें कतर कह रहा था कि अगर हमास हत्यार डाल दे और इस्राइली सेना के सामने सरिंडर कर दे तो इस्राइली सेना हमास के लड़ाकों और कमांडरों की जान बक्ष देगा हमास के सामने कतर में ये भी शर्ट रखी थी कि हमास को गाज़ा छोड़ना पड़ेगा और पूरे गाज़ा में एग गैर हमास दलों की सरकार बने थी लेकिन हमास ने कतर, अमेरिका और इसराइल के सरेंडर समझोते को ना सिर्फ ठुकरा दिया बलकि दिसम्बर 2023 से नौजरवरी 2024 के भी कम से कम दस बड़े हमले इसराइली सेना पर कियें जरा देखे हमास की मिलिटरी विंग की ये विडियो जिसमें हमास के लड़ाके इसराइली सेनिकों पर रॉकेट से सीधा हमला कर रहे हैं हमास मिलिटरी विंग के इस विडियो में साफ देखा जा सकता है कि इसराइली लड़ाके घाजा सिटी में आपरेशन करने जा रहे हैं लेकिन इसी पीच एक तबाह इमारत की बैलकिनी से रॉकेट से हमला किया जाता है जो सीधे इसराइली सेना के पास आकर गिरता है इसके अलावा हमास लड़ाकों को खातक हत्यारों के साथ मलबे और तबाह वाहिनों के पीचे से भी हमला करते हुए देखा जा सकता है हमास इस वीडियो से ये साथ करने पर तूला है कहमास अभी पुरी तरह से जिन्दा है और इसराइली सेना को पारे नुकसान पोंचाने में सक्षम है אתמול חשפנו באל בורג' את מפעל הייצור הרקטות ואמצעי הלחימה הגדול ביותר של החמאס במהלך הפעילות המבצעית להשמדת התשתית התת-קרקעית של המפעל נגרם פיצוץ כתוצאה מיירי טנק שזייה מטרת אויב בשטח ככל הנראה פגז של הטנק פגע בעמוד חשמל סמוך שגרם להפעלת המטען इसराइल ने भी पिछले 24 घंटे में हमास के अड़ों पर भयानक हमले किये हैं इधर इसराइल ने मध्धे और तक्षनी गाजा में बंबारी और जमीनी घुसपैट तीज कर दी है रात बर हुए हमलों में दरजनों लोग मारे गएं जिनमें राफ़ा शेहर में एक ही परिवार के 15 लोग मारे गएं फिलिस्तिनी प्रशासन के मताबेक 23,000 से ज्यादा फिलिस्तिनी तीन महीने से ज्यादा की जंग में मारे जा चुके हैं हैरानी की बात तो ये है कि अब अमेरिका भी कहने लगा है कि जब तक हमास सरिंडर नहीं कर देता या फिर हमास का सफाया नहीं हो जाता है तब तक इसराइल युद्ध नहीं रोकेगा यानि अमेरिका कहना चाहता है कि चाहे भले ही इस्राइली हमले में और ज्यादा फिलिस्थीनी मारे जाने लेकिन अब इस्राइल पर युद्ध रोकने के लिए दबाव नहीं डाला जाएगा इस्राइल की राजधानी तेल अवीव से 9 जनवरी 2024 को आई इन तस्वीरों को देखी जहां पर अमेरिकी विदेश मंत्रे एंट्री ब्लिंकन इस्राइल के प्रदहन मंत्रे बिन्यमिन नेतन याहू के साथ मीटिंग कर रहे हैं नेतन याहू के चेहरे को देखकर साफ अंदाजा लगाया जा सकता है कि उन्हें गाजा में हमले और तेज करने की हरी जंडी अमेरिका की तरफ से अमेरिकी विदेश मंत्री एंट्री ब्लिंकन दे रहे हैं अब अमेरिकी विदेश मंत्री एंट्री ब्लिंकन और इस्राइली रक्षा मंत्री योग गैलंट की ये तस्वीर भी देखी जिसमें दोनों ना सिर्फ मीटिंग कर रहे हैं बलकि दोनों देशों के रक्षा और खुफिया विभाग से जुड़े अधिकारियों के साथ घाजा युद के हर पहलू की जानकारी एक दूसरे को दे रहे हैं एंट्री ब्लिंकन के साथ चलते इस्राइली रक्षा मंत्री योग गैलंट के हाफ भाव को देखी जिससे साथ पता चलता है कि इस्राइल आने वाले दो से तीन हफ़तों में हमास पर भयानक हमले और करने जा रहा है एंट्री ब्लिंकन के तेवर और इरादे हमास और फिलिस्तीनियों को लेकर बदलने लगें जिस्तीनियों को इस्राइली पीम और रक्षा मंत्रे से मिलने के बाद 10 जनवरे दो हजार चॉबिस को अमेरिकी विदेश मंत्रे एंट्नी क्लिंकन फिलिस्तीनी राश्पती महमूद अब्बास से भी मिले ब्लिंकन ने हमास लड़ाकों को लेकर राश्पती महमूद अब्बास को क्या समझाया इसकी खबर अभी बाहर नहीं आई है लेकिन रमल्ला शेहर में राश्टपती महमूद अब्बास और बलिंकन की मुलाकात होते ही जूरदर प्रदर्शन शुरू हो चके हारते हमास और मरते फिलिस्तिनियों के बीच फूटा गुसा साबित कर रहा है कि इसराइल के बाद अब फिलिस्तिनी अमेरिका को भी अपना क अद्धाम हादा अइछ अधिलाल फी हर्ब ही जब श्चाब फिलिस्तिनी अज़राइल और हमास के बीच खूनी चड़ब तेज होती जा रही है इस बीच इसराइली सेनगे प्रवक्ता डैनियल हगारी ने हमास और इसराइल के बीच जारी संगर्ष को लेकर बड़ा दाव किया है भगारी के मताबेक इसराइली सुरक्षा बलो ने उतरी गाजा से हमास के आतंकियों का पूरी तरह से सफाया कर दिया है इसराइली सेनग प्रवक्ता के मताबेक अब तक 8000 से ज्यादा हमास के आतंकी मारे जा चुके हैं इसराइली सेनगे दावों के मताबेक इसराइली सेनग अब तक हमास के सबसे टॉप 11 से ज्यादा कमांडरों को मार चुकी है जबालिया इलाके में बटालियन कमांडर डिप्टी ब्रिगेड कमांडरों और फील्ड में मौझूद लड़ाकों का नित्रत हुआ करने वाले 11 कमांडर मारे गए हैं जिसमें सबसे टॉप कमांडर वरिष्ट एहमद रेंडर भी शामिल है इस बीच आईडिया फ़र शिन बेट ने मध्ध गाजा में हमास की नुसीरत बटालियन के कमांडर इसमाईल सिराज और उनके डिप्टी एहमद वाहाबा को हवाई हमले में मार दिया है नुसीरत बटालियन ने कथे तौर पर साथ अक्तूबर को किबुत्स बेरी पर हुए हमलों की जिम्मदारी ली थी इसराईली सेना के मताबक मध्ध गाजा के शरणारती शिवर हमास लड़ाकों से भरे हुए हैं जब कि खान यूनस इलाके में हमास का भुमिगत सुरंग नेटवॉर्ग इसराईली सेना के जीत में सबसे बड़ी रुकावट बना हुए है इसराईली सेना ने ऐलान किया है कि गाजा जंग दोहजार चौबीस में पूरे साल तक जारी रहेगी तक जारी जारी बनाख्यार जाराईली सेना के प्रवक्टा ज'नियल हगारी कमुताबक दक्षनी गाजा में हमास के लड़ाके अब पूरी तरह से एक्टिव हो गए है इसराइली सेना का साफ कहना है कि दक्षनी गाजा में अभी हमास के आतंकियों को खत्म करने में वक्त लगेगा लेकिन जिस तरह से हमास के लड़ाकों के खिलाब कतर और तुर्की जैसे मुलक इसराइल का साथ दे रहे हैं उससे ये तै हो चुका है कि अब हमास को ना तो एरान और ना ही हिजबुल्ला बचा पाएंगे